स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel MATHS AWARE पे। आज हम सीरीज के क्वेश्चंस करेंगे, नंबर सीरीज के, जिसमें हमने फर्स्ट क्वेश्चन लिया है जो कि जीरो से स्टार्ट हुआ है। जो नंबर जीरो से स्टार्ट होते हैं वो नंबर बेसिकली स्क्वायर या क्यूब के क्वेश्चन होते हैं। तो जहाँ से जीरो से स्टार्ट होते हैं तो दो चीज़ें होती हैं, या तो स्क्वायर या क्यूब, और तीसरा हो सकता है एडिशन। लेकिन एडिशन यहाँ करेंगे तो जीरो से स्टार्ट होकर इतनी जल्दी ये 180 पे नहीं पहुँच पाएगी, तो इसलिए ये एडिशन का क्वेश्चन नहीं हो सकता। तो हम जीरो कैसे ला सकते हैं, हम एक का वर्ग करें और उसमें से एक माइनस कर दें तो जीरो हो सकता है। लेकिन अब हम देख सकते हैं कि अगर ऐसा करते तो दो का वर्ग करके फिर दो भी घटाना पड़ता, चार में से दो जाता तो फिर दो होता, ये नहीं आया। फिर अब हम देखेंगे ये तरीका होता है तो दूसरा तरीका क्या होता है। दूसरा तरीका, जब ये एडिशन वाला भी नहीं हो सकता तो एक और तरीका होता है, वो होता है कि हम संख्या का वर्ग कर दें और उसमें सीरीज चलाएं। कैसी सीरीज, देखिए जैसे यहाँ चार आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है तो ये दो का वर्ग होगा, यहाँ हम तीन का वर्ग लेंगे यहाँ, तो अगर मैं इसमें जीरो की मल्टीप्लाई करूँ तो जीरो बन जाएगा, एक की मल्टीप्लाई करूँ तो दो दूनी चार बन जाएगा, तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह बन जाएगा, चार चौक सोलह, और यहाँ तीन की मल्टीप्लाई करूँ तो अड़तालीस बन जाएगा, जो कि ये वैल्यू है। तो ये वाला जो तरीका है ये इसमें अप्लाई हो रहा है। ये मैंने आपको इसलिए करके दिखाया था ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि डिफरेंस क्या होता है, तो डिफरेंस दिखाने के लिए मैंने किया है। अब नेक्स्ट वाला जो होगा वो क्या होगा कि हमें पाँच का स्क्वायर करना है। यहाँ हमने तीन का स्क्वायर किया तो दो से मल्टीप्लाई, चार का स्क्वायर किया तो तीन से मल्टीप्लाई, और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो हमें चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पाँच पंजे पच्चीस और इंटू चार करेंगे तो सौ हो जाएगा। तो इसका मतलब डी ऑप्शन हमारा आंसर आएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। किसी को समझ में कोई चीज़ नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकता है, डेफिनेटली मैं उसकी हेल्प कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। छत्तीस से स्टार्ट हुआ, बाईस पर पहुंच गया, बहुत कम सा अंतर है, ज़्यादा फर्क नहीं है। कम होने में दो चीज़ें होती हैं, कम होने में या तो घटाया जाता है या फिर भाग किया जाता है। भाग करने वाले में इतने स्टेप में बहुत छोटी संख्या बन जाती है, बहुत बड़ी से, जबकि ये छत्तीस से स्टार्ट होके बाईस तक ही पहुंची है, तो इसका मतलब सिर्फ घटाकर आंसर आया होगा। तो उसमें पैटर्न क्या-क्या बना होगा हर एक स्टेप पे वो हम देखेंगे अंतर निकाल के। तो छत्तीस और अट्ठाईस का जो अंतर होता है वो माइनस आठ है, अट्ठाईस और चौबीस का जो अंतर है वो माइनस छः है, चौबीस और बाईस का अंतर माइनस दो है। तो आप देख पा रहे होंगे आठ और माइनस दो छः, माइनस दो यहाँ पर आ गया। तो अब हमने देखा कि आठ घटा, फिर हमारा ये सॉरी माफ़ कीजिए ये चार है, आठ घटा यहाँ अट्ठाईस में से चौबीस जाएगा तो चार घटा, फिर दो, तो आठ का आधा किया है चार, चार का आधा किया है दो, दो का आधा होता है एक। अब एक माइनस करेंगे तो बाईस में से एक जाएगा तो इक्कीस हमें मिल जाएगा, जो कि हमारा ऑप्शन सी है। इस तरीके से इनको फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है सात नौ तेरह इक्कीस सैंतीस। अब देखिए मैं आप लोगों को समझाता हूँ। मैंने आप लोगों को बताया, ये बेसिक सी वीडियो मैंने बनाई है जिसमें हर एक बच्चे को समझ में आ जाए, ताकि हर किसी का बेस जो है वो अच्छा हो जाए और फिर आगे टफ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर पाए। सात से स्टार्ट होने वाली वैल्यू सैंतीस तक पहुंच पाई, तो इसका मतलब यहाँ ना तो गुणा हो सकता, ना ही वर्ग हो सकता है, ना ही घन हो सकता है, क्योंकि इतनी छोटी सी वैल्यू बनती है तो, और वो भी कितने, एक दो तीन चार, चौथे स्टेप पे जाके भी सिर्फ सैंतीस ही बन पाया, तो इसका मतलब सिर्फ अंतर का है और अंतर भी ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता। दूसरी चीज़, जब अंतर निकाला जाता है तो उसमें भी देखना होता है कि क्रम तो नहीं बना हुआ है। देखते हैं, जैसे यहाँ सात में दो जोड़ा, नौ में हमने चार जोड़ा, तेरह और आप यहाँ देखेंगे तो आठ आएगा, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस और सोलह होता है सैंतीस। तो इसमें क्रम बना हुआ है, वो क्रम क्या है कि दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह दूनी बत्तीस। इसका मतलब अब मुझे बत्तीस जोड़ना पड़ेगा सैंतीस में, तब जाके मुझे आंसर मिलेगा। तो मेरा आंसर हो जाएगा सिक्सटी नाइन। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। तो पहले हमने देखा कि सात से सैंतीस पे पहुंचा तो ज़्यादा बड़ी वैल्यू नहीं है, तो हमने अंतर निकाला और अंतर निकालने के बाद देखा अंतर में तो कोई पैटर्न नहीं है। फिर उस अंतर में जो पैटर्न था उसको फॉलो करते हुए उसको अप्लाई किया लास्ट वाले स्टेप में। आठ, चौबीस, बारह, देखिए ऐसी जो वैल्यूज़ होती हैं उसमें क्या करते हैं, एक बार ये छोटी वैल्यू है, फिर बड़ी वैल्यू है, फिर छोटी वैल्यू है तो यहाँ बड़ी वैल्यू आएगी। पहली बात तो ये है कि इसमें बड़ी वैल्यू का आंसर होगा, फिर छोटी वैल्यू, फिर बड़ी वैल्यू। तो इसमें हम देख पाएंगे कि अलग-अलग टाइप से ये चलता है। तो इसमें हमें क्या करना होता है, आप ये देखिए कि आठ से बारह और बारह से अट्ठारह, ये एक सीरीज अलग है, चौबीस से ये वैल्यू और इससे ये चौवन वाली वैल्यू की सीरीज अलग है। जब कोई सीरीज आपकी बनी जिसमें किसी में कम और कभी ज़्यादा होता है, एक बार वैल्यू बड़ी होती है तो दूसरी बार वैल्यू छोटी होती है, तो उस तरह की जो सीरीज होती हैं उनमें दो सीरीज एक साथ चलती है। तो दो सीरीज एक साथ चलने से उसमें आंसर आता है। तो हमारे पास जो ये सीरीज जिससे आंसर आएगा वो है चौबीस, फिर आगे ये ब्लैंक है, फिर चौवन है। तो हमने यहाँ जो वैल्यू ली है उसका आधा किया है, बारह और फिर उसका तीन गुना कर रहा है छत्तीस, तो ये बन जाएगा छत्तीस। तो ऑप्शन सी बी जो होगा वो हमारा आंसर होगा। यही पैटर्न छत्तीस में जब हम फॉलो करेंगे, मतलब तीन गुना बाई दो, तो अट्ठारह तीय चौवन। मतलब अब दूसरा सीधा सा मतलब समझाता हूँ इसमें क्या किया है, हमने डेढ़ गुना वैल्यू ली है। चौबीस का डेढ़ गुना होता है छत्तीस और छत्तीस का डेढ़ गुना होता है चौवन, तो इसलिए जो बीच में वैल्यू आ रही है वो छत्तीस है, तो इसलिए हमारा आंसर छत्तीस होगा। नेक्स्ट वैल्यू, अब देखिए तीन से स्टार्ट हुआ उनतीस तक पहुंच, तो मैंने सिखाया है कि ये अंतर का क्वेश्चन होगा या फिर पूर्व संख्या में जोड़ कर आया होगा। पूर्व संख्या में कैसे, जैसे आप ये देखिए तीन और चार बनता है सात, चार और सात बनता है ग्यारह, सात और ग्यारह बनता है अट्ठारह, अट्ठारह ग्यारह बनता है उनतीस, तो उनतीस और अट्ठारह को जोड़कर हम अगली संख्या पता कर सकते हैं। तो ये उनतीस आठ सैंतीस और दस सैंतालीस, तो इसका मतलब होगा डी ऑप्शन हमारा आंसर होगा। फिर से समझ लीजिए, हमने तीन और चार को जोड़ा तो सात आया, फिर हमने चार और सात को एक साथ जोड़ा तो ग्यारह आया, ग्यारह और सात को जोड़ा तो अट्ठारह आया, अट्ठारह ग्यारह को जोड़ा तो उनतीस आया। तो अपनी से पिछली संख्या में हम जोड़ के वैल्यू बना लेते हैं, नेक्स्ट वैल्यू आती है तो फिर उसको जोड़ देते हैं, ऐसे करके हम ऐसी ही सीरीज को सोल्व कर पाते हैं। ऐसे क्वेश्चन ऐसे करके सोल्व किए जाते हैं। इक्कीस, पच्चीस, चौंतीस, पचास, तो संख्या थोड़ी बड़ी बड़ी जा रही है, इतनी छोटी भी नहीं है, इतनी बड़ी भी नहीं है। तो अब हम देखते हैं कि एक बार इसमें क्या-क्या जोड़कर आ सकता है। तो मुझे साफ-साफ पैटर्न दिखाई दे रहा है, इक्कीस और पच्चीस में जो अंतर है वो चार है, पच्चीस और चौंतीस में जो अंतर है वो नौ है, यहाँ सोलह का अंतर है। और तो इसका मतलब देखो मुझे दिखाई दे रहा है कि यहाँ जो पैटर्न बन रहा है वो वर्ग का है, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, और वो पिछली संख्या में जोड़ के अगली संख्या पता की जा रही है। तो इसका मतलब 50 में मैं 5 का वर्ग जोड़ दूंगा जो कि 25 होगा, तो इसका मतलब मेरा आंसर 75 आना चाहिए जो यहाँ इस ऑप्शन में आएगा। लेकिन उसको चेक करना है कि आगे सही होगा कि नहीं होगा, तो उस 75 में मैं नेक्स्ट वैल्यू ऐड कर दूंगा जो कि 6 है, 6 का वर्ग, तो छः छंग छत्तीस, इसको ऐड करके देखा तो सात तीन दस और एक ग्यारह, ये संख्या बनकर आ गई। तो इसलिए हमने जो पैटर्न फॉलो किया है वो बिल्कुल सही है। पाँच नौ सत्रह उनतीस पैंतालीस और पैंसठ, इसमें हमारे पास देखिए पैंसठ तक पहुंच गए और आगे ऑप्शन में भी ज़्यादा बड़ी संख्या नहीं है, तो इसका मतलब अंतर है। लेकिन अंतर में क्या पैटर्न है वो मैं समझा देता हूँ। पाँच और चार नौ, नौ और आठ सत्रह, सत्रह और उनतीस का डिफरेंस होता है बारह, उनतीस और पैंतालीस का डिफरेंस होता है सोलह, सोलह पैंतालीस और पैंसठ का डिफरेंस होता है बीस। अब इसमें अंतर का अंतर देखिए, चार और चार आठ, आठ और चार बारह, बारह और चार सोलह, सोलह और चार बीस, बीस और चार चौबीस। इसका मतलब पहले तो अंतर में चार जुड़ेगा, फिर इस संख्या में इस अंतर को जोड़ा जाएगा, तो पाँच और चार नौ, छः और दो आठ, इसका मतलब ऑप्शन डी हमारा आंसर आएगा, जो कि आप कैसे पता करेंगे, जो अंतर का अंतर है उस पैटर्न को फॉलो किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है छः तेरह अट्ठाईस उनसठ, यहां से शुरू हुआ, यहां तक उनसठ पे पहुंच गया, जबकि मुझे दिखने से ही पता चल रहा है कि छः के डबल के पास है, छः दूनी बारह, तेरह दूनी छब्बीस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, तो इस तरीके से। लेकिन उसमें भी क्या है कि जब छः का डबल किया था तो डबल कर कर एक ऐड किया गया था, यहाँ दो ऐड किया गया डबल करके, यहाँ तीन ऐड किया गया डबल करके, यहाँ डबल करके चार ऐड किया जाएगा। तो उनसठ का जो हमारा डबल होता है पहले उसको देखेंगे, नौ दूनी अट्ठारह, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, तो एक सौ अट्ठारह में जब मैं चार जोड़ूंगा तो मुझे एक सौ बाईस मिल जाएगा, जो कि ऑप्शन सी है। तो option C is the correct answer. इस तरह के क्वेश्चन में आपको देखते ही पता चलेगा, एक जो होता है अपना वर्ग भी होता है, अपना खुद का गुणांक गुणांक भी होता है, और उसको हम घन करें, वर्ग करें, वर्गमूल करें, घनमूल करें, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगली संख्या जो है उस पर फर्क पड़ता है। लेकिन ये दो का घन है, ये तीन का घन है, तो यहाँ वर्ग भी हो सकता था घन भी एक के हिसाब से, लेकिन देखा किसके हिसाब से जाएगा, आठ के हिसाब से। तो एक दो तीन, तो यहाँ चार का घन आएगा और चार का घन होता है चौंसठ, तो इस तरीके से इसका आंसर निकाल पाएंगे। आप लोगों को जो मैंने ये ट्रिक समझाई है, अगर इनको फॉलो अप करेंगे तो पहली बात तो क्वेश्चन को देख के पता चलेगा इसमें मुझे क्या लगाना है। हर चीज़ में एक जैसा पैटर्न फॉलो नहीं करना है, आपको क्वेश्चन देखते ही पता चल जाना चाहिए कि आपने इसमें कौन सी ट्रिक अप्लाई करनी है। फिर उसके बाद आप लोगों को उन पैटर्न को फॉलो करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पूरे अच्छे से समझ में आ गया होगा। जिसको समझ में नहीं आया है वो कमेंट बॉक्स में लिख सकता है, मैं उसकी डेफिनेटली हेल्प करूंगा, उसको समझाने की कोशिश करूंगा कैसे वो आया है। नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हुए इसके टफ क्वेश्चन को लेंगे, जिससे कि आप लोगों को और हायर लेवल के क्वेश्चंस को समझने में आसानी हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.